Hello friends, welcome to our YouTube channel TAIYARI EXAM KI। तो आज की इस वीडियो में हम लोग class 11th Biology से इकाई पाँच पे आ गए हैं, मानव शरीर विज्ञान अध्याय सोलह है और इकाई पाँच में कुल बाईस अध्याय है, ठीक है। तो इसमें अध्याय सोलह है यहाँ पे पाचन एवं अवशोषण। तो इसमें हम लोग परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्न उत्तर देखने वाले हैं। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियोज़ के अपडेट्स सबसे पहले आप तक पहुंचे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, हम यहाँ पे आ चुके हैं। इकाई पाँच है मानव शरीर विज्ञान, अध्याय सोलह है यहाँ पे पाचन एवं अवशोषण, परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर हम लोग देखने वाले हैं। ये कुछ पॉइंट वाइज यानी कि बिंदुएं हैं। तो हमारे भोजन के मुख्य अवयव कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन एवं वसा है। अल्प मात्रा में विटामिन एवं खनिज लवणों की भी आवश्यकता होती है, ठीक है। आगे का बिंदु है यहाँ पे, जो जल हम ग्रहण करते हैं वह उपापचयी प्रक्रियाओं में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है एवं शरीर के निर्जलीकरण को भी रोकता है। आगे का क्वेश्चन आता है, पाचन किसे कहते हैं, जो कि एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो उत्तर हो जाएगा, जटिल पोषक पदार्थों को अवशोषण योग्य सरल रूप में परिवर्तित करने की इसी क्रिया को पाचन कहते हैं। आगे की बात करें तो मनुष्य का पाचन तंत्र आहार नाल एवं सहायक ग्रंथियों से मिलकर बना होता है। आगे यहाँ पे गर्तदंती किसे कहते हैं? उत्तर हो जाएगा, प्रत्येक दांत जबड़े में बने एक सांचे में स्थित होता है। इस तरह की व्यवस्था को गर्तदंती कहते हैं। ओके, आगे का यहाँ पे पॉइंट है, मनुष्य सहित अधिकांश स्तनधारियों के जीवन काल में तो हर तरह के दांत आते हैं। अस्थायी दांत समूह, अस्थायी दांत समूह अथवा दूध के दांत जो वयस्कों में अस्थायी दांतों से प्रतिस्थापित हो जाते हैं। इस तरह की दांत दंत व्यवस्था को द्विबारदंती कहते हैं, ठीक है। आगे है यहाँ पे पॉइंट है, वयस्क मनुष्य में बत्तीस अस्थायी दांत होते हैं और ये बात आपको याद रखनी है, जिनके चार प्रकार हैं, जैसे कृतक जिसे आई, रदनक जिसे सी, अग्रचर्वणक पीएम और चर्वणक एम। ऊपरी एवं निचले जबड़े के प्रत्येक आधे भाग में दांतों की व्यवस्था आई, सी, पी, एम, एम क्रम में एक दंत सूत्र के अनुसार होती है, जो मनुष्य के लिए देखिए टू वन टू थ्री बटे two one two three into two है। ओके, आइए अब हम लोग आगे चलते हैं। ग्रसिका यानी कि ओइसोफेगस एक पतली लंबी नली है जो गर्दन वक्ष एवं मध्य पट से होते हुए पश्च भाग में जे आकार के थैली नुमा आमाशय में खुलती है। आगे का यहाँ पे पॉइंट आता है, आमाशय को मुख्यतः तीन भागों में विभाजित किया जा सकता है। जठरागम भाग जिसमें ग्रसिका खुलती है, फंडस क्षेत्र और जठर निर्गमी भाग जिसका छोटी आंत में निकास होता है। आगे का यहाँ पे पॉइंट है, आहार नाल की दीवार में ग्रसिका से मलाशय तक चार स्तर होते हैं, जैसे सिरोसा, मुस्कुरेलिस, आगे यहाँ पे सबम्यूकोसा और म्यूकोसा। ओके, फिर यहाँ पे एक क्वेश्चन आता है, अंकुर यानी कि विलाई किसे कहते हैं? उत्तर हो जाएगा आमाशय में अनियमित वलय एवं छोटी आंत में अंगुली नुमा प्रवर्ध बनाता है जिसे अंकुर कहते हैं। आगे है यहाँ पे आहार नाल से संबंधित पाचन ग्रंथियों में लाल ग्रंथियाँ, यकृत और अग्न्याशय शामिल है। ठीक है, आगे का पॉइंट है, मनुष्य के शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम है। तो ये एक तरह से क्वेश्चन है जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है आप लोगों के लिए। तो उत्तर हो जाएगा यकृत यानी कि लीवर, जिसका वयस्क में भार लगभग एक दशमलव दो से एक दशमलव पाँच किलोग्राम होता है। ओके, आगे का पॉइंट है यहाँ पे अग्न्याशय यू आकार के ग्रहणी के बीच स्थित एक लंबी ग्रंथि है जो बहिःस्रावी और अंतःस्रावी दोनों ही ग्रंथिकाओं की तरह कार्य करती है। आगे यहाँ पे लार का श्लेष्म भोजन कणों को चिपकाने एवं उन्हें बोलस में रूपांतरित करने में मदद करता है। इसके उपरांत निगलने की क्रिया द्वारा बोलस ग्रसनी से ग्रसिका में चला जाता है। बोलस पेशीय संकुचन के क्रमाकुचन द्वारा ग्रसिका में आगे बढ़ता है। आगे की बात करें हम लोग तो लार मुख गुहा में विद्युत अपघट्य यानी कि N A positive K positive C L negative H C O three और एंजाइम लार इमाइलेज या टाइलिन तथा लाइसोजाइम होते हैं। पाचन की रासायनिक प्रक्रिया मुख गुहा में कार्बोहाइड्रेट को जल अपघटित करने वाली एंजाइम टायलिन या लार एमाइलेज की सक्रियता से प्रारंभ होती है।
आगे है यहाँ पे नोट, लार में उपस्थित लाइसोजाइम जीवाणुओं के संक्रमण को रोकता है। लार में उपस्थित एक लाइसोजाइम जीवाणु होता है, ठीक है। लार में उपस्थित लाइसोजाइम जीवाणुओं के संक्रमण को रोकता है, ठीक है। आगे है यहाँ पे आमाशय कितने घंटे तक भोजन का संग्रहण करता है? बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे चार से पाँच घंटे तक। आगे है आमाशय की पेशीय दीवार के संकुचन द्वारा भोजन अम्लीय जठर रस से पूरी तरह मिल जाता है, जिसे काइम कहते हैं। आगे है यहाँ पे नवजातों के जठर रस में रेनिन नामक प्रोटीन अपघटनीय एंजाइम होता है, जो दूध के प्रोटीन को पचाने में सहायक होता है। जठर ग्रंथियां थोड़ी मात्रा में लाइपेज भी स्रावित करती है। आगे का यहाँ पे पॉइंट है, आंत्र श्लेष्मा उपकला में गोबलेट कोशिकाएं होती है जो श्लेष्मा का स्राव करती है। म्यूकोसा के ब्रश बॉर्डर कोशिकाओं और गोबलेट कोशिकाओं के स्राव आपस में मिलकर आंत्र स्राव अथवा सक्कस एंटरिकस बनाते हैं। आगे का एक क्वेश्चन है, अवशोषण क्या है बतावें। ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे अवशोषण वह प्रक्रिया है जिसमें पाचन से प्राप्त उत्पाद यांत्रिक म्यूकोसा से निकलकर रक्त या लसिका में प्रवेश करते हैं। यह निष्क्रिय, सक्रिय अथवा सुसाध्य परिवहन क्रियाविधियों द्वारा संपादित होता है। आगे पॉइंट है, ग्लूकोज, एमिनो अम्ल, क्लोराइड आयन आदि की थोड़ी मात्रा सरल विसरण प्रक्रिया द्वारा रक्त में पहुंच जाती है। इन पदार्थों का रक्त में पहुंचना सांद्रण प्रवणता पर निर्भर है। आगे है यहाँ पे पॉइंट, पाचक अवशिष्ट मलाशय में कठोर होकर संबद्ध मल बन जाता है, जो तांत्रिक प्रतिवर्ती क्रिया को शुरू करता है, जिससे मल त्याग की इच्छा पैदा होती है। मल द्वार से मल का बहिक्षेपण एक ऐच्छिक क्रिया है जो एक बृहत क्रमाकुंचन गति से पूरी होती है। ओके, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अच्छा लगा होगा तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर कीजिएगा। अगर आप लोग TAIYARI EXAM KI Telegram channel eleventh group से ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में इसके question answer के साथ। Thank you, thank you so much.